आज हम बनाने वाले हैं इस तरीके का एक टॉप जो कि हमें बनाया है। इसके लिए हमें चाहिए 1.25 मीटर फैब्रिक। ये हमारा फैब्रिक है 1.25 मीटर है ये, लगभग सवा मीटर फैब्रिक। इसकी विड्थ 42 इंचेस है और फोर फोल्ड में साढ़े दस इंचेस रह जाएगी। हमें यहाँ से 15 इंचेस पे मार्क किया और इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ कर ली। अभी हमें एकदम सीधी लाइन खींच के इसको कट किया और ये फैब्रिक अलग कर दिया। ये टू पार्ट्स में हो गया। अब हम इसे फोल्ड करेंगे। ये हमारा ट्वेंटी वन इंचेस हो गया। अब इस पर हम सात इंच पे इस तरीके से मार्क करेंगे और सात इंच ही डाउन करेंगे शोल्डर के लिए। यहाँ से हमें इस तरीके से मार्क करना है। यहाँ से डेढ़ इंच निशान लगा के इस तरह गोलाई दे देनी है। ये हमारी गोलाई हो गई। यहाँ से हमने eight eight point five inches में मार्क करके कॉर्नर पे अटैच कर लिया। यहाँ पे हमने ढाई इंच का मार्क किया और उस तरह हमने सेवन पॉइंट फाइव इंच का मार्क किया था, two point seven five inches. इस तरीके से किया। अब हमने साढ़े तीन इंचेस पे मार्क किया और इधर मिला दिया। अब यहाँ पे हाफ इंच मार्क करके इधर एक लाइन ड्रॉ कर ली है तिरछी। अब हमें इधर गोलाई देनी है। गोलाई दे दी हमने। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। हमने यहाँ से स्टार्ट किया, इस तरीके से कट कर दिया। यहाँ पे शोल्डर से नेक तक कट किया हमने। ये बैक वाला नेक है, हमने फर्स्ट बैक वाला नेक किया। ये हमारा हो गया। अब हमें इसे कट कर लिया। अब हमें फ्रंट वाला पार्ट निकालना है और नेक की कटिंग करेंगे हम। ये हमारे फ्रंट में नेक की कटिंग हो गई है। अब हमें इसको खोलना है, वापस इसमें अटैच करना है बैक वाला पार्ट। इसी तरीके से हमें रखना है और फोल्ड करके वापस उसी तरीके से इसको फोल्ड करना है। अब इसे फोल्ड करके इस तरीके से पॉइंट फाइव इंचेस में मार्क करना है और इधर से कटिंग कर लेनी है गोलाई में लेते हुए। ये हमारी कटिंग हो गई है। ये अब हमारा अपर बॉडी पार्ट रेडी हो गया। उसके लिए अब हम फ्रंट वाला पार्ट अलग करेंगे और फ्रंट वाले पार्ट को इस तरीके से जहाँ हमारा शोल्डर था, जहाँ हमारा शोल्डर था वहाँ से इस तरीके से हमने एक तिरछी लाइन लगाई। अब यहाँ से डेढ़ इंच मार्क करेंगे और यहाँ से गोलाई देते हुए हम इसे कट कर लेंगे। ये हमने इधर अच्छे से गोलाई दे दी है। अब हम इसे कटिंग करेंगे। ये हमारी कटिंग हो गई है। अब हमें बात करेंगे बॉटम पार्ट की। इसके लिए हमने वही फोर फोल्ड में जो हमारा फैब्रिक है उसे लिया। यहाँ से हम ग्यारह इंच पे मार्क करेंगे और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे।
अब हमने इसी तरीके से नीचे भी ग्यारह इंच की लाइन ड्रॉ करी है और अब इसे कट करेंगे। ये अब कटिंग हो गई है इसकी। ठीक है, अब हमें इसे कट करके एक्स्ट्रा पार्ट को अलग कर देना है और ये वाला है, इसको हमें कट करके अलग कर लेना है। अब इसे इस तरीके से ओपन करा, दोनों ग्यारह ग्यारह इंच के बॉटम के पार्ट्स हैं। अब हमें इसका बॉटम फोल्ड करना है, दोनों इस पार्ट्स में के बॉटम हम फोल्ड करेंगे इस तरीके से। अब ये हमने बॉटम फोल्ड की है। बॉटम जब फोल्ड करेंगे तो रॉन्ग साइड अंदर की तरफ आएगा, राइट साइड फिनिशिंग रहेगी। ये हमने बॉटम फोल्ड कर लिया और सेकंड वाले पीस में भी इसी तरीके से हमें बॉटम फोल्ड करना है। ये हमारा बॉटम हो गया फोल्ड। अब हमें इसमें गैदर्स डालेंगे। हमारा जो वेस्ट लाइन है, वेस्ट लाइन की जितनी विड्थ है उसके अकॉर्डिंग ही हमें गैदर्स मार्क करना है। जैसे ये मेरी वेस्ट लाइन है, ये गैदर्स भी उसी के अकॉर्डिंग होंगे और इन दोनों पार्ट्स को अब हम जॉइंट कर देंगे। गैदर्स वाला पार्ट और अपर वाला पार्ट दोनों जॉइंट हो जाएंगे आपस में और इसकी हाइट हो जाएगी 24 इंचेस। 15 इंच का हमारा अपर पार्ट था और 11 इंचेस इसमें जॉइंट बॉटम पार्ट था। जॉइंट के बाद में ये 24 इंचेस का रह जाएगा। इसी तरीके से हमने बैक पार्ट के लिए भी गैदर्स डाले हैं बॉटम में और इसको भी हमें इसी तरीके से जॉइंट करना है। राइट साइड हमेशा अंदर की तरफ रहेगा, रॉन्ग साइड के ऊपर जॉइंट आएगा। आधा आधा इंच का फैब्रिक हमें लेना है और टू बूट की हमें स्टिच लगानी है। ये हमने लगा ली है। ये हमारा रेडी हो गया पार्ट। अब हमें इसको बैक और फ्रंट दोनों वाले पार्ट्स को आपस में जॉइंट कर देंगे। ये हमारा बैक और फ्रंट पार्ट आपस में कनेक्ट हो गया, ये जुड़ गया। अब हमें इसकी आर्म होल की गोलाई को नापना है। ये हमारे आर्म होल की गोलाई परफेक्ट जब चाहिए होती है तब हमें इस तरीके से मार्क करते हैं। ये हमने मेज़र किया, सत्रह इंच आया है। अब हमने दस इंच की विड्थ ली है, यहाँ से हम तीन इंच लेंगे। फोर में है, फोर फोल्डिंग में है ये पार्ट। नीचे से ओपन है, ऊपर से इधर से आधा इंच और इधर से आधा इंच लेते हुए इस तरीके से क्रॉस करेंगे और इसे अब हम कट कर देंगे। इसी शेप में हमने इसका कट करना है। अब हम नीचे से यहाँ पे नॉचेस लगा लेंगे, नीचे से इसे इस तरीके से रखेंगे और यहाँ से हमें साढ़े आठ इंच की निशान लगा के यहाँ पे तिरछा निशान लगाया है और इसे हमें कट कर देना है। ये हमारा हो गया रेडी कट होके। अब इस तरीके से हमें ओपन करना है, फ्रंट वाले पार्ट्स अलग और बैक वाले पार्ट्स अलग। अब फ्रंट में आधा इंच का इस तरीके से और निशान लगाते हुए हम इसकी गहराई को और छाटेंगे।
और हम इसे और थोड़ा सा काट लेंगे। अब हम दोनों पार्ट्स को अलग अलग करके प्लेट्स लगाएँगे सबसे पहले। अभी हमने लिया है। इस तरीके से हमें प्लेट्स रखनी है। हमने सत्रह इंच वहाँ पे मार्क किया था तो हमें ये ध्यान में रखना है कि सत्रह इंच के अकॉर्डिंग ही यहाँ पे प्लेट्स रेडी हो कि ये गोलाई है आर्म होल वाली, वो सत्रह इंच में ही आए। इसलिए हमें इस तरीके से ध्यान देते हुए यहाँ पे स्टिच लगानी है।
अब हमें इसे स्टिच लगाने के बाद में इसका फ्रंट पार्ट जो लिया है हमने टॉप का, उधर इसको इस तरीके से रख के एडजस्ट करके देखना है कि हमारे स्टिच प्रॉपर है। प्रॉपर होने के बाद में इसे हम इस तरीके से, इस तरीके से रखेंगे और इस पर एक सिलाई लगाएँगे। अब हम इसे स्टिच करेंगे और ये हमारा एक तरफ का स्लीव यहाँ पे लग गया है। अब हमें इसको इस तरीके से रखते हुए इसका बॉटम को फोल्ड करना है। ये हमने चेक कर लिया, अब हमें इसका बॉटम फोल्ड करना है। ये हमारा बॉटम फोल्ड हो गया एक तरफ की स्लीव का। अब हमें इसी तरीके से दूसरी तरफ भी स्लीव लगा लेनी है। ये हमारी दूसरी स्लीव है, इसमें हमने प्लेट्स बनाई पहले तो सबसे पहले हमारी प्लेट एडजस्ट करी हमने। इसमें थ्री थ्री प्लेट्स आई है जो एक स्मॉल पफ का डिज़ाइन शो करेगी। अब हमें इसमें इस तरीके से अटैच कर दिया हमने और ये हमारी स्लीव लग के हो गई है रेडी। अब इसका भी हम पहले बॉटम फोल्ड करेंगे। ये हमने बॉटम फोल्ड किया। अब हमें इसको इस तरीके से रॉन्ग साइड रखते हुए एक सीधी स्टिच लगा लेनी है। हमारी स्लीव बॉटम पार्ट और अपर पार्ट फ्रंट पार्ट सब एक दूसरे से अटैच हो गया और दोनों तरफ हमें इसकी सिलाई लगा लेनी है। ये हमारी स्टिच लग गई। अब इसे हमें सीधा किया। अब इसमें हमें नेक को फिनिश करने के लिए बाईस स्ट्रिप्स को कट करना है। मैंने इस तरीके से फैब्रिक को कट करके अलग कर लिया और हमने इधर बाईस स्ट्रिप के लिए लाइन खींची और हमें बाईस स्ट्रिप्स निकालनी है। ये हमने बाईस स्ट्रिप निकाल ली यहाँ से। ट्रू बायस हमेशा 45 डिग्री के एंगल पे कटती है। मैंने ट्रू बायस स्ट्रिप्स निकाली है इसमें से। ये हमारी ट्रू बायस स्ट्रिप्स निकल गई। अब हमें इसको एक दूसरे के साथ कनेक्ट करना है ऐसे। अब हमें यहाँ पे स्टिच लगा के इसको एक सीधी स्ट्रिप बना ली है। अब इसे हम नेक पे लगाएंगे। तो मैंने नेक पे लगाने के लिए इसे इस तरीके से रखते हुए फोल्ड किया है और अंदर की तरफ इस स्ट्रिप को इस तरीके से रख कर जॉइंट करा है और ये इसी तरीके से पूरे नेक के चारों तरफ इसे स्टिच कर लेना है। और जो हमारा लास्ट पॉइंट बचेगा हमें उसे उस तरफ कट करना है।
मैंने इसको चारों तरफ़ से स्टिच करके कट कर लिया और यहाँ पे स्टिच लगाऊँगी। ये स्टिच लग गई। अब इसे अंदर की तरफ़ फोल्ड करना है और इधर नेक की फिनिशिंग देनी है मुझे। ये चारों तरफ़ से फोल्ड हो, हो गई है। पूरा नेक एकदम फिनिश हो गया इसे इस तरीके से करने से। और ये अब हमें इसको स्टिच कर लिया, इधर नेक को सेट कर लिया। ये मैंने ट्वेंटी फोर इंचेस की इलास्टिक ली है। इसके जहाँ पे हमने गैदर्स डाले थे उधर हमें इसको मिड में इस तरीके से रखते हुए इसे स्टिच लेनी है। इस इलास्टिक लगाने से हमारा वेस्ट लाइन पे बहुत अच्छा इफ़ेक्ट शो होता है, इसलिए ये स्टिच लगाई है मैंने। ये सॉफ्ट इलास्टिक का यूज़ किया है मैंने। ये हमारा टॉप बन के रेडी हो गया है। आपको ये टॉप कैसा लगा कमेंट कीजिए।